ब्रेक के बाद आपका एक बाद फिर से स्वागत और अब बात करेंगे शराबी सिक्षकी और स्कूल पर जड़ेता लेगी सरकार सिक्षा का इसतर सुधाने के लिए चाहे लाख कोशिशे कर ले चाहे मुफ्त के ताबी बांट दे या फिर मुफ्त सिक्षा मोहिया करवाए लेकिन जब तक जमीन इसतर पर धान चाही सही नहीं होगा तब तक सरकारी योजना और उनके मनसुबों का पूरा होना बिलकुल भी संफ़ब नहीं है क्योंकि साधुल शर के पास एक गाव में बने सरकारी स्कूल में टीचर शराब पिकर आता है और इसे वज़ा से जातर दिनों में स्कूल जो है बंद मिलता है ऐसे में जब सिक्ष तो खुद ही लगाया जा सकता है चलिए पूरा मामला समझाते हैं ये रिपोर्ट देखिए साधुल शर के चक छे बीजेस का राजके प्रात्मिक स्कूल जो कई दिनों से बंद पड़ा है स्कूल में महस पांच बच्चो का ही नमांकर है यहां 24 जुलाई तक पांच बच्चो पर दो अध्यापक कर रहत थे एक अध्यापक मनोहर सिहाग में परमोशन होने पर 25 जुल एललजी के माधमिक स्कूल में कारे भर संभाल लिया एक पैरा टीचर मूला राम है जो जाधतर अनुपसित ही रहता है और जब जनाब आते हैं तो एकदम टुल होकर जी हां शराब बेकर तो ऐसे में कोई क्यों अपने बच्चे को ऐसे टीचर के पास भेजेगा ऐसे में स् चार में सर्फ एक एक विद्यारती हैं और कख्षा पांच में तो तीन बच्चे हैं यानि पूरे स्कूल में सर्फ पांच बच्चे मामला बच्चों की सिक्षा का था तो परेशान ग्रामिनों ने बीएओ को पत्र लिख कर इस संभन में शिकायत की शिकायत में आरोप लगाया कि ये अध्यापक कभी कभार आता है वो भी शराब के नशे में होने की कारण कख्षा में लेट हो जाता है बच्चों को पढ़ा को प्रवेश दिलाया जा सके तो वहीं जांच में बीएओ ने भी शिकायत को सही माना और जांच रिपोर्ट डियो को सौंपती पूरे मामले को देखते हुए बीएओ और एबीएओ ने जांच डियो को सौंपती और एबीओ प्रमोड ढाका तो शराबी टीचर को हटा कर दूसरे टीचर की न्युक्ती की बात कर रहे हैं यही नहीं उन्होंने तो यह भी कह दिया कि अब इस तरह की कोई शिकायत नहीं आएगी चलिए अब हम भी यही उमीद करते हैं कि सिक्षा के मंदिर में अब सिर्फ सिक्षट टीचर्स और सिक्षा लेते बच्चे ही नज़र आए और इस स्कूल का ताला खुल जाए यहाँ पर पांचे नहीं सैकडों की संख्यों में बच्चों की ताधात नज़र आए वास्ट इंडिया के लिए शरी गंगा नगर के सादुल शहर से राजजेंद्र की रिपोर्ट संवाधाता राजजेंद्र गोल जुड़ चुके हैं उनका रूख करते हैं राजजेंद्र यहाँ पर तस्वीर बदलने के स्कूल की कही जा रही है आश्वासन जरूर दिया गया है वो कैसे तस्वीर होगी उसके बारे में भी आप से बात करेंगे लेकिन फिलाज जो तस्वीर आपने देखी जो यहां के अभी भापकों ने देखी और यहां पर जो बच्चे सिक्षा ग्रहन करते हैं सबसे पहले वही जानना चाहेंगे प्रकुल मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो यह स्कूल है पांची तक का स्कूल है और शादू शहर से जो शहरी लाका है उससे लगबग 25 किलो मेटर दूर दूर पड़ता है और इसके आसपास 5-6 किलो मेटर दूर दूर तक कोई अबातिक शेतर नहीं है मतलब धानियों के अंदर यह स्कूल बना हुआ है और जब हम वहां पहुंचे तो स्कूल के सभी कमरों के उबद ताले लगे हुए थे जब वहां पर कुकुक थी जो पोशार बनाती है जब हमने उससे पूस्ताज की तब उसने बताया कि जो इसके अंदर सिर्फ एक ही टीचर हैं और वो सब्सक्राइब कर आता है आपने आश्रासन भी आगे बढ़ा दी फिलाल क्या कुछ कहना चाहेंगे पूरे मामले पर सब्सक्राइब कर विदाले में आता है जिए जुलाई तज दो टीचर के एक टीचर स्टापिंग पैटर्ण में दूसरे स्कूल में चला गया जिए तुम वो सेकेंड लेवल गनित का था अब मुलाराम प्राया है उसकी गामवालों ने शिकायद की बीयो साब ने स्कूल के सब्सक्राइब कर विदाले में आता है जिए बीयो साब और हमारे पुर्शातम जी आर्पी ने दुबारा जांच की उसकी पालना रिपोर्ट हमारे नियंतरना दिकारी डियो साब को बेज दी है और मुलाराम की जगए निकट कंट्रोलिंग पावर की स्कूल है वहां से एक कि प्रमुजी प्रमुजी कब सहल जैने शुरू कर दी है जी बिन में पढ़ाई शुरू कुरवादी दिन में आराम से पोजार भी बना है जी पर मुझे ये मैं आप से जानना चाहती हूं क्या स्थाई रूप से कभ यहां पर टीचर्स की नुपती होगी क्योंकि नमांग कर यहां पर बच्चों का ना होना अब भी आप इस बात को समझते हैं सिर्फ पांच बच्चे हैं पहले दूसरी कश्चा की बात करें तो वहां पर तो कोई बच्चे नजर नहीं आते शायद एक ये भी वज़ा है कि जब टीचर्स यहां पर शराबी थे टीचर्स ना के बराबर है तो बच्चे कैसे आएंगे बिल्कुल बहुत बहुत अच्छा लगा कि आपने तुरुंत यहां पर एक्षन लिया है लेकिन आपसे ये भी समझना चाहेंगे कि बच्चों का नमांकन बड़ा कम है इसको आप आगे कैसे बढ़ाएंगे लेकिन वहां के लोगों का ये भी कहना था कि जो मुख्या वज़ा ये थी कि यहां पर टीचर्स नहीं है और जब एक टीचर की हालत उन्होंने देखी जो शराप पी कर आता था तो वो बच्चों को कैसे भेजे अब आप फिर से उनका विश्वास जो है वो कैसे जीतेंगे नमांकन कैसे बढ़ाएंगे जो सिक्षा की अलग की बड़ी बाते की जाती है वो जागरू कैसे किया जाएगा लोगों को क्योंकि बच्चों को पढ़ाने का काम जो है वो तो करना ही पढ़ेगा तो उसके बाद त्वरित यहाँपर कारवाई हुई है यहाँपर और स्थाई टीचर फिलहाल लगा दिया गया है इस थाई टीचर लगाने की बात यहाँपर कही गई है एक मसला ये भी था कि यहाँपर नमांकन बच्चों का बेहत कम है पांच बच्चे पहली कक्षा में एक भी बच्चा नहीं लेकिन अब इनोंने लोगों को जागरू करने की बात की है क्योंकि दूर-दूर धानियों के लोग रहते हैं यहाँ पर विश्वास एक बार फिर से जगाना पड़ेगा नुकर नाटक यहाँ पर किये जाएंगे फॉस्ट इंडिया पर खुद ब्लॉक सिक्षा दिकारी यह आश्वासन देते हुए नजर आए उमीद करते हैं कि अब इस स्कूल में बच्चों के चहल पहल नजर आएगी टीचर जो है सिक्षा देते नजर आएगे कोई शराबी अब यहाँ पर नजर नहीं आएगा सिक्षा का मंदिर है सिर्फ सिक्षा यहाँ पर होती नजर आएगी अब यहाँ पर तस्वीर स्कूल में बदलती नजर आएगे फल्हाल खास प्रोग्राम में इतना ही लेकिन खबरों का सिलसला लगातार चारी है आप देखते रहिए फॉस्ट हिंजिया नमस्कार कर दो